तो दोस्तों आज ट्वेंटी फिफ्थ मई 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चले एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिया का largest individual company Reliance industry limited के ऊपर। तो दोस्तों आज आपने नोटिस किया होगा कि फर्स्ट हाफ में मार्केट के अंदर भी करेक्शन था, निफ्टी फिफ्टी भी नीचे की तरफ मूव किया, रिलायंस की शेयर भी एकदम गिरते गिरते दो हज़ार चार सौ सोलह रुपये के आसपास पहुंच गया था। ऐसा लग रहा था कि आज शायद नेगेटिव में क्लोजिंग देगा, बट आखिरी एक से डेढ़ घंटे के भीतर ऐसा कुछ हो गया, मार्केट में भी रिकवर हुआ। आप देखिए मार्केट में एक शेयर तो नहीं है, निफ्टी फिफ्टी में टोटल पचास शेयर है, पर रिलायंस की बात करें दोस्तों आखिरी कुछ मिनटों के अंदर आप देख सकते हो सीधा सीधा ना केवल रिकवर किया बल्कि क्लोजिंग दिया पॉजिटिव में आके दो हज़ार चार सौ चौवालीस रुपये पचासी पैसे पे करीब zero point one nine percent तेजी के साथ। और इसके पीछे एक नहीं बल्कि दो बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के एक एक करके रीजन आपको सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ। तो जैसे कि आपको मालूम है रिलायंस ने अपने रिटेल बिजनेस के थ्रू बहुत सारे ऐसे छोटे बड़े कंपनी को इसके पहले भी एक्वायर किया था। मैं आपका अपडेट मतलब मैं आपको अपडेट भी दिया था इसके पहले, याद करके देखिए। तो फिलहाल दोस्तों रिलायंस ने और एक छोटे से कंपनी जिसका नाम है लोटस चॉकलेट, इसको भी एक्वायर कर लिया। ये देखिए Reliance complete acquisition of Lotus chocolate, कितना परसेंट स्टेक उठाया, कितने रुपए के थ्रू, चलिए थोड़ा सा और नीचे डिटेल में देख लेते हैं। ये देखिए आरसीपीएल जो कि रिलायंस इंडस्ट्री का ही एक सब्सिडरी कंपनी है, complete the acquisition of a 51% stake in Lotus chocolate for an aggregate consideration of rupees 74 crore. Total चौहत्तर करोड़ के थ्रू इसका जो कंट्रोलिंग स्टेक मतलब मेजोरिटी ऑफ स्टेक 51% का स्टेक दोस्तों यहाँ पे पीक कर लिया। अब देखिए इसमें फायदा हमेशा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को मिलेगा, क्योंकि ध्यान से समझना, अब आज की डेट पे बात करें, ये एक स्टार्टअप बिजनेस था लोटस चॉकलेट, एक छोटा सा कंपनी जिस वजह से आप समझ सकते हो इसका 51% का स्टेक, अ, 74 करोड़ के थ्रू यहाँ पे, अ, जो कि सेल किया रिलायंस को। तो आज की डेट पे रिलायंस के पास क्या है, कस्टमर्स बेस बहुत ज़बरदस्त है, टोटल इंडिया पे मार्केट कैप्चर अच्छा है, कंपनी के पास सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट यह है कि पैसा बहुत ज़्यादा है। तो आज की डेट पे ये लोटस चॉकलेट का जो प्रोडक्ट है, जितना प्रोडक्शन होता था ये समझ लीजिए कि 2 से 10 गुना हो जाएगा, समझ रहे हो आप, क्योंकि कंपनी के पास पैसा आ चुका है, रिलायंस ने इसको खरीद लिया, तो इसका जो वैल्यूएशन है वो रॉकेट की तरह बढ़ेगा। उसके साथ साथ रिलायंस का जो वैल्यूएशन है वो भी इंक्रीज होगा, बट लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म में आपको कुछ भी, अ, यहाँ पे बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को नहीं मिलेगा, बट लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा brokerage company, global brokerage company जिसका नाम है ब्रेनस्टेन, इनके तरफ से एक चौंका देने वाला स्टेटमेंट आया, मतलब बहुत ही पॉजिटिव स्टेटमेंट। ये देखिए, why brokerage Bernstein see Reliance winning India e commerce war in long term, sorry long run. तो बेसिकली यहाँ पे ब्रेनस्टेन की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया कि लॉन्ग रन पे इंडिया का जो ई कॉमर्स वॉर चल रहा है आज मार्केट में, अगर हम बात करें, आप उठा लीजिए डी मार्ट को, आप उठा लीजिए फ्यूचर, फ्यूचर ग्रुप को, रिलायंस को उठा लीजिए, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, कितना अनलिस्टेड कंपनी है। तो ये सारे जो कंपनीज है एक ही मार्केट को टारगेट कर वो है ई कॉमर्स को, क्योंकि उसका वैल्यूएशन आप समझ सकते हो डेढ़ सौ बिलियन डॉलर का दोस्तों ई कॉमर्स का मार्केट है इंडिया का।
तो इस मार्केट में यहाँ पे जो ब्रोकरेज कंपनी द्वारा स्टेटमेंट दिया, ये रिलायंस के अंदर वो पोटेंशियल है, इस मार्केट को पूरा पूरा कैप्चर कर सकता है। पूरा नहीं मतलब मेजोरिटी ऑफ मार्केट को रिलायंस के अंदर पोटेंशियल है कैप्चर करने का। और ये सारे न्यूज़ जैसे ही मार्केट के ऊपर आया उसका नतीजा आप देख सकते हो, शेयर सीधा सीधा दो हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये था। कितने बजे पे, ये देखिए दो बज के चालीस मिनट पे, और क्लोजिंग हुआ उसके कुछ मिनटों बाद सीधा सीधा पॉजिटिव में जाके, ठीक है। मार्केट में भी रिकवर हुआ, उसका भी एक इंपैक्ट आया, बट साथ ही साथ ये सारे न्यूज़ का इंपैक्ट भी देखने को मिला। बाकी बात करेंगे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए परफेक्ट कंपनी है, आराम से यहाँ पे आप जा सकते हो, बट हाँ शॉर्ट टर्म पर्पस इसमें इन्वेस्ट मत करना, इसके पहले भी मैं कई बार समझा चुका हूँ। नेक्स्ट दोस्तों बहुत important update, Aptech limited. Aptech limited एक छोटा सा कंपनी है, बट फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिटर्न्स का प्रोफाइल इसका फुल प्रूफ है। एक साल पे एक सौ अठारह परसेंट का रिटर्न दिया, पाँच साल में भी बहुत ही डिसेंट रिटर्न दिया। एक शेयर आपको इसका लगभग पाँच सौ रुपये से थोड़ा कम में मिल जाएगा। तो हाल ही में देखिए कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ, उसके साथ साथ कंपनी ने इस बार आप देख सकते हो डिविडेंड, डिविडेंड डिक्लेयर किया, उसके साथ साथ बोनस शेयर का भी अनाउंसमेंट किया two is to five ratio में, और डिविडेंड दिया टोटल सिक्सटी परसेंट। सिक्सटी परसेंट मतलब यहाँ पे छः रुपये, क्योंकि दस रुपये फेस वाला शेयर है तो सिक्सटी परसेंट दिया, मतलब छः रुपये का डिविडेंड दिया। साथ में two is to five ratio में जो कि अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस शेयर का भी अनाउंसमेंट किया। आप देखिए बोनस दिया, डिविडेंड दिया, इसका मतलब यह नहीं कि अंधाधुन हम इन्वेस्ट करते हैं, ऐसा नहीं है। अच्छे से इसके ऊपर समझिए, गूगल के ऊपर सर्च करना एपटेक लिमिटेड शेयर ऐसा कुछ नाम लिखे, हज़ारों वेबसाइट आपको मिल जाएगा। ए टू जेड डेट कितना है कंपनी का और कर्जा कितना है, रिजर्व कंपनी के पास कितना है, P ratio, PB ratio, valuation कितना है, बैलेंस शीट चेक करना, सारे A to Z details check करना। उसके बाद अगर आपको ठीक ठाक लगे तभी इन्वेस्ट करना, ठीक है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स आया था जो कि आपके साथ में शेयर किया। नेक्स्ट हम बात करेंगे LIC। तो बेसिकली देखिए LIC का क्वार्टर फोर का रिजल्ट और डिविडेंड का नोटिस एक्चुअली कल रात को ही आ गया था, थोड़ा लेट नाइट पे, तो जिस वजह से मैं अपडेट नहीं दे पाया, तो मैंने सोचा चलो ठीक है इस वीडियो में अपडेट दे दूंगा। फिलहाल देखिए कंपनी का रिजल्ट अच्छा आया, जिस वजह से आज शुरू में एकदम से धमाकेदार ओपनिंग हुआ, गैप अप, उसके बाद देखिए शेयर सीधा सीधा छः सौ दस के ऊपर निकल गया था, ठीक है। तो क्लोजिंग भी दिया लगभग डेढ़ परसेंट ऊपर आके। तो फिलहाल जिनको नहीं मालूम, जिन्होंने देख लिया तो चलो ठीक है यहाँ पे इस पार्ट को स्किप कर लेना। जिनको नहीं मालूम कि कंपनी का रिजल्ट इस बार कैसा हुआ है तो चलिए मैं आपके सामने रखता हूँ। और अच्छा यहाँ पे और एक चीज़ मैं बोलना भूल गया कि कंपनी इस बार डिविडेंड दिया टोटल तीन रुपये का। I think तीन रुपये डिविडेंड दोस्तों शेयर होल्डर के लिए बहुत ही कम है, मतलब ऑलरेडी ये शेयर लिस्ट होने के बाद बहुत ज़्यादा गिर चुका है। तो I think at least यहाँ पे बीस से तीस रुपये डिविडेंड तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। बाकी दोस्तों इस डिविडेंड के बारे में आपका क्या राय है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो, कितना डिविडेंड दे सकता है कंपनी, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे रिजल्ट। तो लास्ट ईयर मार्च 22 में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था दो लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़ रुपए। इस बार थोड़ा ड्रॉप हुआ है, टोटल इनकम के अंदर दो लाख एक सौ उनासी करोड़ रुपए के आसपास पहुंच चुका है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ, जैसे कि आप देख सकते हो। बाकी बात करेंगे दोस्तों नेट प्रॉफिट, कंपनी का नेट प्रॉफिट काफ़ी हद तक यहाँ पे इंक्रीज हुआ, मतलब काफ़ी हद तक नहीं मल्टीफोल्ड इंक्रीज हुआ। लास्ट ईयर पे कंपनी का नेट प्रॉफिट था मतलब मार्च 22 में दो हज़ार तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए, जो कि इस बार बढ़ते बढ़ते तेरह हज़ार फाइव डेज में पहुंच चुका है भैया, तेरह हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ पे पहुंच चुका है।
ना केवल ईयरली बल यहाँ पे इंक्रीज हुआ बल्कि क्वार्टरली भी यहाँ पे दुगना हो चुका है। मतलब आप समझ सकते हो हंड्रेड परसेंट की ग्रोथ क्वार्टरली और ईयरली तो छोड़ ही दीजिए, यहाँ पे मतलब तीन चार फोल्ड आराम से हो चुका है। तो कंपनी का रिजल्ट इतना अच्छा हुआ है जिस वजह से बेसिकली आज शेयर के अंदर धमाकेदार ओपनिंग हुआ और उसके साथ साथ क्लोजिंग भी पॉजिटिव में दिया। बाकी मैं बोलूँगा देखिए मैच्योर कंपनी है, ग्रोथ आपको बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म में तो देखने को नहीं मिलेगा। साथ साथ पीएसयू stock है और पीएसयू stock में हम सभी ने देखा है कि डिविडेंड लोग एक्सपेक्ट करते हैं, चाहे हम बात करें एच एल हो, बी डी एल हो, ये सारे देखिए पीएसयू कंपनी अच्छा रिटर्न भी देता है बट साथ साथ डिविडेंड भी काफ़ी बढ़िया देता है, ठीक है। तो डिविडेंड एक एक्सपेक्टेशन है इन्वेस्टर्स के लिए, बट उसके अकॉर्डिंग तो इस बार भी डिविडेंड नहीं दिया। लास्ट टाइम भी आपने देखा था वही डेढ़ रुपए का, इस बार तीन रुपए का डिविडेंड दिया। अब देखना ये होगा फ्यूचर में कितना देता है। एनीवे तो मैं आपको बोलूँगा कि इमीडिएटली देखिए इसमें इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, बाकी आप खुद डिसाइड करना प्रॉपर स्टडी करने के बाद। तो कल दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड। इस बार एक्सपेक्टेशन बहुत ज़बरदस्त है, जिस वजह से हमने देखा शेयर के अंदर ऑलरेडी एक महीने पे काफ़ी बढ़िया मूवमेंट देखने को मिल गया। कल क्या होगा, कल छब्बीस तारीख को दोस्तों नोट कर लेना, कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट होगा, साथ में इस बार डिविडेंड मत देगा यहाँ पे शेयर होल्डर के लिए। और सबको मैं रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। कल जैसे ही कंपनी का रिजल्ट आउट होगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। अब देखना ही होगा किस टाइप की परफॉर्मेंस होता है क्वार्टर फोर में, उसके ऊपर बेस करके ही मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। बट हाँ, अच्छी बात यह है कि आज की डेट पे भी शेयर हमने देखा अस्सी रुपये के आसपास बहुत अच्छा स्टेबल है, बहुत ज़्यादा सस्टेन भी कर रहा है, यहाँ पे स्टेबल भी है। तो अगर रिजल्ट ठीक ठाक हुआ तो ये शेयर दोस्तों फिर से अपने पुराने लेवल जो एक डेढ़ साल पहले था उस लेवल के आसपास पहुंचने का पूरा पूरा चांस है। अब बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट शुरू करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। और नेक्स्ट जो साढ़े दस की video next day market prediction वो जरूर देखना, मैं सबको रिक्वेस्ट करता हूँ, ठीक है। tata motors आज की रेट में थोड़ा बहुत करेक्शन के साथ क्लोजिंग दिया, इसके पीछे एक बहुत बड़ा वजह भी। अब देखिए tata motors के शेयर लास्ट एक डेढ़ महीने पे काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया, तो हम सभी को मालूम है। तो एक ब्रोकरेज कंपनी यूबीएस डाउनग्रेड किया tata motors को, उसके बाद यहाँ पे सेल का रेटिंग दिया, टारगेट प्राइस दिया भैया साढ़े चार सौ रुपये का। तो बेसिकली देखिए यहाँ पे हम सभी को मालूम है ये एक घिसे पीटे तरीका है, ध्यान से सुनना, ये एक बहुत ही पुराना घिसे पीटे तरीका है। कोई शेयर जब उम्मीद से ज़्यादा ऊपर चल जाता है, खास करके tata motors जैसे बड़े कंपनी, तो उसमें ब्रोकरेज कंपनी क्या करता है कि पहले इसको थोड़ा डाउनग्रेड करता है, कुछ एक छोटा मोटा रीज़न देता है, एक दो छोटा मोटा रीज़न तो मिल ही जाएगा, ठीक है। तो उसको पहले डाउनग्रेड करता है, उसके ऊपर नेगेटिव रेटिंग देता है, जैसे कि आज के रेट में दिया साढ़े चार सौ रुपये का, ठीक है। तो क्या करता है, जो रिटेल इन्वेस्टर्स के शेयर को छीनने का ये तरीका है। रिटेल इन्वेस्टर ये सारे देख के बेच देते हैं भैया, क्योंकि वो बहुत जल्दी इमोशनल हो जाता है, और जैसे ही शेयर नीचे आ जाता है कौन खरीदेगा, तो ये सारे brokerage company, mutual fund, insurance फिर से वो यहाँ पे इसको बाई करेगा, फिर शेयर ऊपर पहुंच जाएगा और रिटेल इन्वेस्टर्स बेचारा बाद में रिग्रेट करेगा। तो ये बहुत ही घिसे पिटे तरीके मैं आपको समझा के रखना चाहता हूँ। ये सारे टारगेट या रेटिंग देख के कभी भी कोई कंपनी में इन्वेस्ट मत करना या डिसाइड मत करना कि यहाँ पे क्या करना चाहिए। हमेशा डिसाइड करना डेटा के ऊपर बेस करके, कंपनी की बैलेंस शीट के ऊपर बेस करके, कंपनी की फंडामेंटल के ऊपर बेस करके, कंपनी को कितना कर्जा है, रिजर्व कितना है, रिजर्व बढ़ रहा है, कम रहा, कम हो रहा है, डेट कम हो रहा है, बढ़ रहा है, ये सारी चीज़ के ऊपर बेस करके इन्वेस्ट करना, ठीक है। बाकी मैं बोलूँगा आप खुद समझदार हो, समझ जाइए, कंपनी अच्छी कंपनी है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है और आपके पास अगर शेयर है तो होल्ड करें। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करूँगा, बट उसके पहले अगर आपको कोई डाउट है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।